नमस्कार सस्रीयकाल आदाब मेरी गोल्डे इस स्पेशल एपिसोड विच तो डिस सारे आदा स्वागत है जे कर आपा जे पंजाबी सिनमे दी गाल करिये ता पंजाबी सिनमा बड़ा का एक्सपेरिमेंटल जोन पहुंच गया जिते पहला पंजाबी सिनमे दा में मुद्दा हुंदा सी में स्क्रिप्ट हुंदा सी उस विच हसी ठटे तो लावा होर कुछ नी नजर सी ओंदा मगर आजकल कुछ एहोजा मीनिंग्फुल सिनमा ओन लग गया जेड़े की ना केवल पंजाबी ओडियन्स नू बलकी पंजाबी फिल्मेकर्स ते प्रोड्यूसर्स नू भी एट्रैक्ट करन लग गये हैं एहोजे फिल्म दी आज आपा गल करन जा रहे हैं जिसा नाम है योधा दा वारियर जो फिल्म कत्ती अक्तूबर नू पंजाब ते होर वी जगा दे सिन टा के लडर तान ूचैथ मिर नाल मौजृ ने इस फिंद ए इस फिंदी अग्रिस उन्नती डाइब रगएं वेललिम तम्टू देयर न्पनृ आख दी गल करियें काफी श्रागल तो बात सिनमे कर आवेचाई उसने काफी फिल्म ने IMPACT चड़त चब्रका थे जड़न करतेसी ते उस वेमानी तुसित्व कर दे सी कि पहला फिल्म देखो फिर सब्सक्राइबर एंदियाया बहुत उछै च्रहे हिंदिया लोका हनु मधि बौह परसंदा दिया ते उस तो बाther फैनली और फिल्म को दारिया योद्धा इस वारी कुछ अलाग लेकिया रहे हूं जिनना ने बहुत ज़्यादा निउज विच रही हैं ते जिनना ने अपने समाज नों हलूनियां मी के एक एसाई भी अपनी थी इनों नहीं प्रेक्ट कर सकता ते फिर के हो जे समाज चाप रहे रहे हैं सो असी इस फिल्म दे रही कोशिश कीती है के जिते एंटर्टेनमेंट है जिते देच एमोशन ने ड्रामा है एक्शन है बहुत कुछ है पर नाल दी नालिक का जड़ियां गलना जड़ा बैक ड्रॉप है वह असी रेलिस्टिक रखे है तांके जागरती एक मैसेज भी जाबे पंजाब दी योद्या दी गल करे थे बड़े शूरवीर हो इने महाराजा रंजीर सिंग वर गे गुर्गोबिन सिंग जी वर गे ते जिस योद्या दा कैरेक्टर तुसी प्ले कर रहे हो एक इस तरह दा योदा है ए अज जिता मॉडरन योदा है जी डेफिनेटली इन पीटे चलनवाड़ा है जोदा है एक साबसूरर खाल सासी पहली वार हीरो लेके आ रहे है फिल्म दे वेचे साथी फिल्म दी एक तरिके नाड़े यूएस पी है के यसी पहली वार एक अमरतारी गुर्सिक मुंदा जड़ा है ओ एक हीरो दे तौर ते इस फिल्म दे विच अपनियावनों प्रजेक्ट कर रहे है और प्रजेक्ट भी प्रोपर बॉलीवड स्टाइल ले विचे सिक्स पैक और बोड़ी और प्रोपर ट्रेनिंग दे नाल थे आई थिंक लोग की जो रिस्पॉंस दे रहे है साथे ट्रेलर नो पीपल आर लवेंग इट अड़ी होफ है साथे नाड़ पंजाबी फिल्म इस तो पहला एक बंगॉली फिल्म कीती है अरड़ी ए साथे डिरेक्टर जेड़े मंदीब बैनिपाल है और नहीं खोश सिगी अची काफी अड़ीशन कीते थे चंडिगार चभी महाली चभी इवन जलंदर वे चभी पर सानु कोई लड विएसे खंग तो पहला हुति के मुझे खंगे जानु करने कल गचां कीकोशन मैं परनेनेयों के शिह तो फिल्म आधे dai फिल्म ही ऀयं उनिखती कोशन के अटनिक आथे अर्ड़ी वी पेली फिल्म है तसी अर्ड़ी पारदने के घृतर मेरे स्द्टर तो मैं अपने थर्म क जो मेरा कारक्टर है नवदीप कॉर उसके काफी शेड्स है in the movie आप देखेंगे तो कभी बहुत इमोशनल है कभी बहुत फ़न लविंग है कभी वो अपने राइट को लेकर करके फाइट करती है तो मेरे लिए यह बहुत एक्साइटिंग इसलिए था क्योंकि पहली बहुत जादा शेड्स थे फिल्म में मुझे परफॉर्मन्स लेवल बहुत एक्सपेक्टेड था तो वो एक्सेशली कृतार सिंह के साथ पर एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है झांडिक मैहने क्टी है वी बहुत मेहनत किती है अफ़ गिंग था क्यारेक्टर के लिए आ एक्सपेक्ट की सारी लोकानूब झाट लगिगा यह थे रोल ते सेट्चे जड़ा तो पेला दिन सी और रिकाल कर सकते हैं किस तरह था सी किद्धा लग गया पंजाब दिन्वायमेंट है मैं अकसर सुनती थी पंजाबी बड़े दिल के बड़े होते हैं ते दिल्दार होंदे हैं वो मैंने कभी एक्सपिरिंस नहीं किया था हाला कि मैं पंजाब भी बहुत कम आई हूँ मेरी ये फिर्स्ट विजिट थी तो पंजाब तो वो क्लोजली कर पारी थी मैं सारे लोग गूसे मैं एक्साइटेड तो पहले से ही थी मेरी फिल्म को लेकर के तो मेरे शिडियूल चालो होने से मैं पाच तिन पहले आगई मैंने सुचा थोड़ी बहुत अच्छी फ्रेंशिप कर लू मैं ताकि कमफोर्टबली मैं शूट कर पाओ तो अच्छी थी मेरे लिए काफी अच्छा साबित हुआ क्यों कि बाई टाइम मेरा जब शूट चालो हुआ तब मैं पूरे कास्टन फ्रू से मिल गई थी तो मुझे तो मुझे तो ऐसा लगा कि सारे मेरी फैमिली के जैसे मुझे संभाल करके रख रहे हैं तो वैसी एक्स रख लाइमें लवेल और बढ़ा था हैं एक्स्वाल कि अधिधी। थी टीक है अग्साचना को नभा हुआ थी आपना एक्सपरिमें만 जों चाहां रागिया तो अधेयरी लागरे तो इसाषग है थे तो तो आफे पर अटीक हांचाना आ spark यरीows मैं बिलीव करता है इस चीज दे विचराइदीब के सिनमा जड़ा है ना एंटर्टेनमेंट दे नाल नाल एक कोई गालवी कहनी चाहिए अपानू सिनमा दे रहा ही के ना स्ट्रॉंग मीडिया मापे अपान लोका नो जिते एंटर्टेन करना साथी ड्यूटी है अज फिलमेक की ता हो उतनों बाद चेंज वराया सिनमा दे वेच्छे बारां तेरह फिलमा बढ़िया उससे तरज दे उपर उस पीरिड नो लाके शपेशली हर एक ने अपना पॉइंट ओव यू दस्या वदिया काल है सारे नो दसना राइट है दसना चाहिदा विया पर होंड जड़ी कि अजरे पंजाब ते उपर स्टोरी बना होंदा मतलब है तो उसी किसे ना किसे बंदे नो नराज कर सकते हैं क्योंकि जब तो डी फिलमा कई लोग देख देने हैं उन्हों मिर्चा वी लड़ दिया ने फिलमा ते देखे थे तो लूब जद उसी चूस करती हो कि इस करते हो ते जो फाइनली फिलम बन दी है ते जो उसी फाइनली एडिटिंग टेबल ते अपनी फिलम देख देख दे हो डर नी लगदा वी मिर्चा लड़ेंगी है जहां फेर तो कोई प्रोटेस्ट वगरा ना हो इस चीज़ दर लगदा है तो नहीं डेफिनेटली नो क्यो मैटर वाट हैपनस कोई गल नी ते वो किती है असी साड़ा किती सी योदा चीज़ किती है योदा वुड़ी मोर रिस्कियर क्योंकि आजदी गल हो रही है जो नशे बहुत बुरी तरह दुब्या हो या ते इस तो डी फिलम चे रियल इंस्टेंस है ने तुसी रिसर्च कित की है जड़ी की रियालिटी तो या रियल लाइफ इंस्पायड होए हां जी डफिनेडली असी जड़ी प्रजेक्ट भी कर रहे हैं फिलम नूँ इस बेस्ट आन ट्रू इवेंट्स पैचली एजड़ी कहानी दा आइडिया सीगा ए मेरे जड़ी को राइटर ने अमर दीब अना दे माइंड चाया सीगा आफ्टर जड़ी अमर सर दे विच्चे के ट्रैजिक कटना होई सीगे ठानेदार नू देन दे आड़े मार देता गया एक गुंडेवलों जिननों प्लिटिकल शैवी सीगी हाना सो अधरवाइज किसे बंदे चे आम बंदे चे नी हिम्मत नी ह लगा के यार एदे ते कोई गाल होनी चाहिए दी फिल्म बनी चाहिए दिया ही केम विध एट आइडिया तो मी और दिसकुस्ट विद मी उन्ना ने मंदीव जड़ा साथ डिरेक्टर सी पिछली फिल्म उन्ना डिसकस की था फिर असी ते मंदीव ते दिनेश असी ते नना ने बैठ के डिसाइड की ता वी हव लॉट ऑप्शिंस विदे साथे को सी के के डी स्टोरी होन अगे कानी चाहिए पंजाबी सिर्मादे बेच होन नेक्स लेवल की शपैशली साथे तो अक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा वद्गियां सी के होन जैसी कोई काम करांगे ता इसी फिर बहुत सारी चीज़ां फिर मैं होना नुए है को राइटर जोएन की ता फिर असी मिलके साथ आठ महीने सिर्फ सिक्रिप्ट दे उपर काम की ता अनली इदी रिजर्च वर्क लेपर देखिया के रोड़ के डे मुदेटा चो साच देया के सारी चीज़ां गुंड अफ्राल इन वड़ा ड्रग कितनों सप्लाई हो रहे हैं वह सप्लाई हो रहे हैं बहुत सारे इंफुलेंशल लोग ने परबाशाली लोग ने फेरी इस लवल ते आ रहे हैं तो सानु लगगा कि हाँ गल कर दें यार खोल के देखी जाएगी सो भी हैव मेड देस मूवी न परफेंजल वगहरा या कोई तमकी वगहरा है तो नहीं नहीं उम्मीद है कि नहीं आएगा भी नहीं अच्छा आईदा भी नहीं कॉन्ट परफेंट्प जाशाएगा कि और चूठा बंदा जरो किसे सचे बंदें नहीं कॉल करें दासवरी सोच्छदा तो मेरे नहीं तब फिसे भी नहीं की पंगा एडि जल्दी लगगा क्योंको अच्छा अपा पंजाब रीजिन दीजिजिए अपा गाल करिए पंजाब रीजिन दीजिए अपा गाल करिए वाट डू यू थिंग तो नूगी लगदा के पंजाब दे फिल्म मेकर्स नो किनी को लिबर्टी है अपने constitution दा जेड़ा अपनो राइट अफ्रीडम एक्स्प्रेशन ओदे अंडर अपनो गाल करनी है पर इक आपनो लिमिटेशन भी अपनी पता होनी चाहिए जरो फिर अपनो लिमिटेशन क्रॉस कर दें फिर बहुत सार यह अचना भी हो दिया अपनो फिल्म अप्रूव करन पक दिखाया मतलब फ़रा इंडियन मूवी अना हिंदी मूवी मतलब अमेजिंग सो लिबर्टी जो हिंदी सिनमा वाड़े हैं सानुवी हैं बट अपन यूज किन्नी कर रहे हैं अपन्जाब चे के जड़े कई पर्टिकुलर फिल्म सुन दे हैं उननो बहुत वाद स्क्री जादा नहीं मिल पन दियां इस तरह दे प्रॉब्लम्स दू यू थिंक के हैं पंजाब चे नहीं बाइस्ट कोई नहीं है मेरे ख्याल ना जड़े चेंज ने जवें पी वी आर है बेक्स इनमाज है फन जो भी चेंज ने ओ दे और बिजनस हॉसें उनना दी फिटी फिल्म दा कंटेंट के हो जा लोग का चोदी किनिक एक्साइटमेंट है ओदे बेज दे उपर स्क्रीन दिन देने हो सो कोई प्रॉबलम नहीं है ऐसे कोई बाइस नहीं है के यारी फिल्म नहीं देनी है डान थिक सो तड़े तो जानना चावांगे के एक एक एह हुजे कैरे फिल्म है जो की जिस्ते सारी कहानी रिवॉल्व कर दिया है अदारिता सारी कहानी ते इस विच उनना दा लव इंट्रेस्ट प्ले करना ते इस विच अपने तैलेंट नू पोट्रे करना किस तरह दा एक्स्पिरियंस है तर पहली बात जब करतार सिंह जी थे तो मैं वैसी पहले आपको बताया कि नवदीब का जो कारेक्टर है उस पे काफी ज़्यादा शेड़ है तो पहले तो नवदीब को जब यह अप्रोच करते है रॉनी ब्रार बनके तो नवदीब बिल्कुल नॉमल सी लड़की बनके उससे थोड़ी धंकी देती है क्योए तु मेरे तो मे चैती है बहुत प्राउडली कि मेरे पापा ना थानेदार है तीरी लट तोड़ देन चल भाग नहीं से से बागए तो अचनल अभी को में तो मेरे लिए मैं पहले लोलती थे की थोड़ा करना पड़ेगा सथ नवदीब कर आपको अपने सेक्टर के साथ काम करते हो लिग त तो मुझे अगते हुआ एक्टर पर्सटिया था था था, फिल कर सकता था, वेक्टर है नहीं तो प्रकर तो I had to break that barrier , मुझे इनको एक को अगर की तरीके से ही तथा, तकि फिल्म की रिक्टर की रिक्टर की रिक्टर में वह तो मैं फुल्फिल कर सकूं जो हमारा रोमन्ति स्पेट रोमंधिक है जूरु Chinese जूरु जूरु पिक्ट्टराइज़एशन है और हम लोगो को काफी रॉमध रोम्ति स्वेर्ट है जूरु रुरिंसे सौंग तभी भी मुझे लग था कि अच्छा मैसे करें अजय जेसे साथ आप यहाँ सब्सक्राइपस्ट करें सान ऐन से थे नरीजू नंच है मिनेगा अपाली तेडर सान मिने की सदichen रोग्यां करें काफी तो धिकॉत से सिस्ट करें कॉछें हैं किय।्ट मुझे का था एक लिए तक दोर अनल्डी मोगे रहे थे 있습니다 करके मैं बकाइदा I was getting prepared for my role and my schedule and जब इनके साथ में मैं काम करती थी तो on the set थोड़े बहुत changes होते थे and for which I wasn't prepared and बस लेकिन काफी support करते थे कि आप अपने dialogues को ऐसे निया से बोलो तो I think काफी supportive है but एक थोड़ा writer होने का फाइदा भी जरूर होताते हैं but at the end of the day film सारे चाहते हैं कि हम अच्छी बनाए एक दूसरे की performance हम और अच्छी करें तो I think उस लेवल पर काफी supportive actor है इनको अपना डायलग प्रपेर करने के लिए मैं भी हिंदी चाह गया है इनो उन्हों तीनों अपना आप पार्ट प्ले कर ली डायलग पहले चाहिए उन्हों स्क्रिप्ट बनाके एक मिना पहले स्क्रिप्ट पे आई थी वह जड़ों स्क्रिप्ट पे जी डैट वाज़ फस्ट ड्राफ्ट बेसी कर लिए उस तो बाद असी second, third, fourth, third changes करकर के स्क्रिप्ट दे उपर काम कर दे रहें थे असी दो राइटर सीगे सो मैं थे अमरदीब गिल असी लगे रहे खीर तक स्क्रिप्ट ड्राफ्ट नूँ लेके नार सेट दे उपर गये तो ये वी काफी डायलग होदे वी चेंज होगे तो पांच देन चे ने उपर पेर किते बनी मुश्क्र ना अब पर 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 तुसी खड़े ओ लोकेशन दे उपर उथे कोई गाल कर रहे हैं जाओ तो इक सीगा ओ सानु लोकेशन दे शाहना चेंज करना पहना सीगा कोई पोर्शन दी शूटिंग चाल रही सी कि मतलो स्तारा ठारा का इंटे तो लगा तार वी वर शूटिंग तो उनना ने वेच ब्रेक लगी के तुसी ना दोक का इंटे दे वेचा सीन अपना पर फेर कर लो ते आप उस तो बार फिर शूट करांगे ते एवी बड़ी टैं लो जाना मैं टेख्ताय का इमाति है इयां जाता मैं थूट थक्के वेज़िक बुली centralizedेख्हां करेंड तो आमक्रूता पनियुले शूट। कर्याटिव माईंड तो दूसे करना है इस उल्डशी को डिपने खिर जलिए को आपट अधिर को बाद मेरिकेति इस अधे डीवर हो जन दे नहीं पाना जिस तरह नहीं है असे स्टोरी दे विचे इस फिल्म दे विचे सब्सक्राइब ॉस्टोरी सब्सक्राइब इमेजिनेशी नाल लिखता है के हाँ यह चीज है ते जदो यह स्टोरी बंड गी स्क्रीन प्ले लिखे गया डायलक्स लिखे गए ते उस तो बाद जदो असी उननों शूट करना सी गा शूट ली सब तो इंपॉर्टन होड़ा के तुसी केड़ी लोकेशन ते शूट कर रहे लाइफ लाइफ लग रहे ने तुसी ट्रेलर विच भी देख रहे हो जड़ावी सीन है के जंप करके वह अपना है एक्शन वड़ाइक सीन है और बहुत सारे सीन्स ने जरो तुसी फिल्म देखोगे यू विल कम टू नो ओना यहां लोकेशन ते उना दे विच जो परफॉ और यूनियर आटिस्त वो सारियां चीज जाने फिल्म दा ग्रेंजर बहुत उपर करता है ते असे इस वेले कर रहे हैं बहुत ही इंट्रेस्टिंग फिल्म ना जुड़ियां हुएं ते हुन एक होर इंट्रेस्टिंग एस्पेक्ट थे हैं जो आपा प्रो मुच साफ साफ आप देख सकते हैं जी हा ओ एक कुलजिंदर सिंग सिद्धु दी बॉड़ी यानि की सिक्स पैक्स सिक्स पैक्स ही गल करिए एक योदाली बॉड़ी होना या बहुत ही तंद्रुस्त होना बहुत ज़रूरी है मगर सिक्स पैक्स ता करके क्योंकि ए बॉलिवुड दे ट्रे जो रुड़ी लगदा तुसी बाइस बना लोगे उपर चेस्ट भी बन जान दिया जल्दी बट आस ते जारा टाफ लगदा पर एब्जी यो बेंचमार्क बनें होया के इफ यू वां तो शो गूड़ी जूड़ी जूड़ी है तो मैं जदू इस करेक्टर नू प्रपेर क में ना लगड़ा है I was very clear in my mind. ते ही सड़ के यार अपरल तो बात गर्मी हो जानी है बहुत अपना सारा यूनिट सारी कास्ट इना वड़ा ताम जाम तो शूट करांगे पंगा है पंजाब दे वेचे जड़ा पोर्शन है मैं कोई नी तो आप चे सड़ांगे मेरे कार के त सब्सक्राइब तो चुके ने वड़ा अमेजिंग ते जिस तरह सी तो डी बॉड़ी देख साते हैं प्रो मुच देखे लागदा कि तुसी काफी अपना मुड़का जड़ा बहा है जे ते किस तरह दी ट्रेनिंग तो तो अनु गुजरना पया ते किना को टाइम लग गया तो अनु बॉड़ी बनान चे उसे वारे दसो हांजी ट्रेनिंग वास वेरी हार्ड जदो मैं शुरू कीता सी स्टार्टिंग दे विच मेरे दोस्ती ने फिल्म दे विच एक्टर वी ने हैक्टर संदू सो ही सजेस्टेड भी के पाजी तानु होना जड़ी फिल्म अगली बना रहे हो ना उदो जो दा टाइटल में इसी डिसाइड़ विच्छ वर्क कर रहे सी गे ते टाइटल वास ना डिसाइडर ते ही सड़ के तुसी नेक्स्ट फिल्म थोड़ा वखरा करन दी कोशिच करो तो जड़ी ताइटलो हो गया फिर मैं का यार हां होनता होदी गल हेकर ठीक है कुछ करना ही पैना फर दीस और भी करना ही सजेस्टिड के प्रिंस पाजी हा के बड़े अच्छे ट्रेनर ने लट सगो तु हम फिर आस ही होना महीना को गए चाल पर अच्छा सब्सक्र चाल र तो बाद जरो मैं डाक्टर ने मेरे जलंदर वेच एक बहुत दोस्त हर परीथ सो उनना देनाड मैं गाल कीती के डॉक साव के मैं कियर ये ही सेज के काम टू मी तू हूं एम्राई करवा के मिनो धी रिपोर्ट पेज मैं एम्राई करवा के पेजी ही सेज के पंद्रह वी देन तक जिंदर इनुशेड़ी भी ना जादा है ते फिर मैं फीजियो थ्रेपिस्ट को उनना नहीं रिक्मेंड की था कि जा फिर मानपरीत लड़की फीजियो थ्रेपिस्ट अच्छी है उनना कुड गया नालदी नाल मैं हर परीत उनना इंटच ती आई टोल् मेरे बाल साव ने गोल्ड जिम दे दोस्त सो ही सड़ के तुसी आजाओ मेरे को जिम चाजाओ मैं तानुए थे करवा देना ट्रेनिंग तानुए तुसी मतलब इस लाइक होम फॉर यू तो मैं उनना दे फिर उते जिम चला गया महाली उते मैंनो बड़ा एक बेमसाल ट्रे कमिटमेंट सी उस तो वाद हो देच कमिटमेंट सी सो जदो फिर तुसी दोवें 100% दे रहे हो तुसी में तो मैंनो टोटल सत्म ही ने लगगे तु गट इन्ट इस शेप मैं उननो पिक्चर दखाई फरहान अफ्टर दी बाग मिलखा बाग बाग वारी मैं का यार रहो जी ज्यार आपने मांट चे सोचा यार ने तेड़े भी पांच़के जिस तरहा दी परफर्मेंस दिती है फिल्म जिन्ना भी जिस रफ ली फिल्म देखिया है पर जो वी देखिया है आ यू साटिस्वाइड अगर मैं बात करूँ तो कोई भी एक्टर अपने काम को ले कि साटिस्फाइड नहीं रहता इस अल्वेस दिरेक्टर हो से ओके कि हाँ आपका शॉर्ट मिल्या है बट इतिक जितना मैंने एक्सपेक्ट किया है क्योंकि जब मैं शूट कर रही थी तो आपनाने पड़ रहे थे और मुझे उस कारेक्टर में घुसने के लिए थोड़ा वो माहौल भी चाहिए था आपके मेरी पूरी टीम ने काफी सपोर्ट भी किया था काफी शेड्स होने के चलते मुझे काफी डिफरेंस उफ मतलब एक्सप्रेशन पुट अप करने थे तो आइम कॉइट साटिसफाइड जहां पे मुझे कभी रोने का सीन है तो आइव उस कॉइट साटिसफाइड था जब मेरी डैड को फिल में गोली मार दी जाती है और हम रियल लोकेशन पे रियल क्राउड के साथ में काम कर रहे थे तो इस वरी डिफिकल्ट तो शूट विप्रियल क्राउड की वो उन्हें टेखनी चीज़े पता नहीं होती है चोटा सावन भी काफी डिफरेंस क्रेट कर देता है तो इस वरी वरी चालेंजिंग स्पेशली तब जब उन्हें गोली लगरी रह लोकेशन में मुझे चीखना चलाना प्लीड करना है कि प्लीज कोई मेरे पापानू हस्पताल लेके जाओ तो इस वरी वो एक काफी चालें चालेंज था अब काफी साटसफाइड थी क्योंकि इन वन और टूट चालेंग स्पताल आग था या मेरा बैस था तो वो तो आप तो और तो सारे ओंज वरी जांज बताएगी कि उन्हें नव्हें चालेंग तो अब्स्टार बताती है कि उन्हें नवडीप निब का कारेक् प्रेषियन वह किए जिसरा तूसी अना इस फिल्म चे लौंच किता ना एक हुर अक्टर ने हैं तूसी अना इस फिल्म चे लॉंच किटा थुगी निक की इंपेस्टार कि से लॉन्च इन किता है हेक्टर वाज माई डिसकवरी यू कन से अच्छा मिन्नू जरो जिम्च मिलिया से गाता है उन्ने मिन्नू ता सिर्फ आइस गली मौटिवेट कीता है वर जिडिया जिडिया लुक्स ने इस मदर इस्विस ते जिड़े ओदे फादर ने ओ पंजाबी जाटने स्टोरी डिवेल्प कर दे कर दे यह सी फिर करेक्टर डिवेल्प कर लाए डिट वाज माई आइडिया कि आप है करेक्टर विच रख देंगा तू एंटरेटेंग दा ओडियंस क्योंकि फिल्म दी जड़ा काफी पॉर्शन है जड़ा सीरियस है एक्शन फिल्ड ड्रामा है ब आप प्रोवोच देख सकनें कि इस फिल्म दा घ्ड़ा एक्शन हे बहुतिं इंपेक्ट फुल है खुल जिंदर सिंघ सिंधू इस फिल्म चे गधा ही का आधू हुड़े नजर आ पे अन्छेय जनुंगदे चिब टेंगी एक्षिउ अ का सथना एक्शन पारे लिए किस तर तर्टी देज असी एक्शन शूट कीता है, जिए एक्शन डिरेक्टर ने, श्पैशली महिंदर वर्मा जिन्ना ने एक्शन शूट कीता है, सारा, 300 प्लस मुवी कर चुके ने, फिर जेड़े सब मेरे को आठीजी राहुल दे, वो 100 प्लस मुवी कर चुके है, तो वन्देया इनना ज्यादा एक्शन दा के उनना ने जड़ों एक्शन डिजाइन कीता, असी डिजाइन कीता सी के 15 देविचे शूट कर लांगी, बट काम इनना वदिया हो रहा है, यह यह अच्छी आउटपुट निकल रही सी, ते फिर असी भी बिंग पर्डूसर के चलो ठीक है यार थोड़ा बहुता एक्स्ट्रा बजट वदेगा, बट लेट्स दो इट, फिर थर्टी डेज विचे जो एक्शन निकल या, फाइव मेजर एक्शन सीक्वेंस ने इस मुवी देवेच मतल जड़े, अधरवाइज है ने विच वेच छोटे मुट एक्शन चल दे रहीने है, इन एक कमाल देने, इन एक वड़े क्राउड देनारा सी यूज कीते है, कि डेफिनेटली इट इस अ बेंचमार्क पंजाबी सिनमा, इन इन वड़े एक्शन पैक्ट फिल्म होन तक पंजाबी चाही नी, क्योंकि वेरी एक्सपेंसिव परसीजर तो शूट एक्शन फिर इस तरह नाली, ते उत्थे कदे उस वेले सेट चे कदे ख्याल आया के बहुत तफ एक्शन है, जिस तरह डिजाइन किता गया, होएगा नहीं होएगा, कदे इस तरह आया, नहीं डेफिनेटली नॉट क्योंकि जेड़े मेरे डिरेक्टर सी ना, एक्शन दे महिंदर वर्मा वो हमेशा मुटिवेट कर रहा हूँ, सिद्धू भाजी चक्रे फटे आया है, हूं करके उरके हूंदार मिनू हमेशा पंपश काके, के चलो हुण कर दो, जम्प कोई गाल नी, मत करना, मैं भी सोच के जाना, के मास्टर जी यह नहीं करूंगा, कैसे मैनेज करो, आप पहर हूँ, उन्हें बोलके फिर मेरे जी वो करवा रहा हूँ, तो एड़ इंटरस्टिंग मजा आया, end of the day, touch with God's grace, कोई इंजरी नी होई, बहुत अच्छा सी शूट की था, and Rahul Dev was so impressed with the work, overall, जो फिल्म बढ़के निकली, he says के यार पंजाब मैं हंडर के करी मुवी कर सुका पंजाबी सिनमा किता, बिंगॉल एक होजा रिजिन है इस दा सनमा जिस दा कल्चर बहुत रिच है, ते उस तो बार तुसी पंजाबी सिनमा विचा है, पंजाब दा अपना कल्चर है, जो की बहुत रिच है, ते, what kind of difference do you find as an actor, do you think के रिजिन कोई भी होई, जड़ा एक एक दोनों रिजिन्स अपनी अपनी जगह काफी रिच है, जहां अगर मैं बंगॉल की बात करूंगी तो बंगॉल में भी काफी अच्छे अच्छे फिल्म में एक अज निकले हैं, अगर उस केस की हम बात करें तो पंजाबी कहीं पीछे स्टैंड नहीं करता है, क्योंकि इंट हैं, जहां पे मैने बंगॉली में अगर बात कियोंगी हां, अमा के भालो लाग ची हैं, आप बहुत स्वीटली बात करते हैं, not that Punjabi में आप स्वीटली नहीं बात करते हैं, बड़े रफ औट थोंद हैं, तो बड़े रफ तफ होंद हैं, अब्यक्त बंगॉली नहीं की बात I personally love Punjabi food and color people are so different because Bengali's take is different, Punjabi's take is different and as an actor, I am very happy that I have chosen this field because I am very excited to meet all kinds of places and people and I am very excited to learn new things and when I came to Punjabi, they have a dialogue that is a very good dialogue and I am sure you will tell them Please, please, I will continue Dialogs are very good, especially Amardeep Gil Hoonada which is a major contribution One is your favourite dialogue? वो जो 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 आप लोका दिया पहना वो प्रोमुच भी जड़ा चल रहा है के आपना नॉर्मली सरदार ले जोक्स बन देने कि वे सरदार तेरे बारां वाज़िए था वो दा हिस्टोर्डार रेलेवन्स बहुत सो लोकानो नहीं पता पर फिर भी ऐसी फिन्म दे रही यूथ नूँ वाज़दे लोका नूँ दसंदी कोशिश कीती है कि सर्दारां दे बारां कितना वाज़दे सी विच एक हैगा सीक्वेंस है के एक डॉक्टर गुपता है वो दी बेटी नूँ किड्नाइप कर लिया गुंडियाने तेक गुंडा गाल कर रहा है के यार अपना उस्ताज जी बारां ता वजगे पर डॉक्टर गुपता आये नहीं फिर एह होंदा है तैनू पदा नहीं बार बारां वजगे उनना थे हमला कर दे वरा सम्थिंग एह हो जाए लागता है या तो यह चीज जैसे बहुत सारे चीजे मुझे इस रिलिजिन की सीखने मिली कि जो फिल्म हमारी वो बहुत जादा सिख को प्रोजेक्ट कर के बनाएगी या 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 एपसलुटली क्योंकि हमार in fact all film कोई ना कोई मैसेच देती है हमारी फिल्म की सबसे सबसे बात बदे यहाि की वो प्रेमोट कर रही है सिकिजम को जो भूँत सारे आजकल के या यंग उन्ग सब्सों की। है कि अपनाती हूँ और कोशिश करती हूँ कि मैं वो कल्चर में वही एक कारेक्टर परफॉर्म कर सकूँ इसी वज़े से जब मैं फिल्म के शीडियूल में आई तो मैं यह चाहा था कि मैं पांच दिन पहले थोड़ा सा अब्जरवेशन कर लू कि यहां के लोग कैसे बाते करत है because as a actor भी काफी जादा जादा जाप हो जाता है आपका because I need to understand the psyche की वो जो character है वो कैसा सोचेगा because I'm not a Punjabi because I've never been in a culture of Punjab so I think that for me that was a hard work that I have done so both cultures in their own place are right so it was all right absolutely but my question was what kind of you know difference do you find in in terms of work culture, I mean in terms of technicalities, do you think Bengalis, Bengali film makers are more technically strong than Punjabis and how do Punjabis deal with their film, how all you know post production, production process take place in terms of work Okay, Bengalis काफी अर्टिस्टिक्ली रहते हैं, क्योंकि अगर उनका camera angle भी आप देखेंगे तो वो चाहते है कि उस पे कुछ ना कुछ क्रीटिविटी रहे पंजाबी का जो मैंने देखा है वो यह रहता है that it's more about the people, it's more about the dialogues rather उनको यह लगता है कि मैं हम जो message देना चाहरे है वो reach तक पहुचे, audience तक के पहुचे है लेकिन वो बहुत simple तरीका अपनाते है, ऐसा नहीं कि हमारे जो DOP है वो इस चीज को लेकर काम नहीं करते हैं in fact हमारी फिर्म में इतने सारे action sequences है जहां पहुत महनत की गई है but artistically अगर मैं बात करूँ तो Bengalis काफी strong रहते हैं, camera angle और यह सारी चीज़े अगर मैं technicality की बात करूँ तो and Punjab का जो market है, they are very fast in work, like very very fast, very quick, यह shot हुआ तो हमने यह करना है, यह shot हुआ तो हमने यह करना है Mandeep ji, हम actors को काफी liberty देते थे, Bengal में मेरे साथ पे, मेरे director जो थे वो मुझे इतनी liberty नहीं देते थे, क्योंकि और भी co-actors थे तो मैं वहा का भी चाल चलन देखकर चल रही थी and यहां पर जो मेरे director है, वो मुझे liberty देते थे कि नहीं आप जैसा करना चाहते, आप कर सकते है Because as an actor, जब तक के मैं खुलूंगी नहीं तब तक के मेरा best नहीं आएगा So I think this is the major difference which I found it Okay, then we would like to ask that, after that, there will be a lot of expectations that people have high Now, the next film, there will be a little responsibility that people have got a lot of expectations You will have made a film, you will have made a film, obviously you will have made a film But if you have a film maker, a film जुडे होई artist दे नाते तुसी की समझ देओ, के हुजी फिल्म बनी है, योदा दा वारियर योदा दा वारियर एक बेंच मार्ट है, मेरे ख्याल देनार्ड, Hollywood दे वेचर, जहां, Hollywood दे वेचर जंड होनादाे हैं ज़ोऻच बिगेस्ट बॉर्पस्टरय हा हुएयाने, यो एक्छिन फिल्मा हुएयाने , मदलना एक्छिन एक ऐसा जो और है districts इन थे जहां फेवरेटों होनना है इतल बी दा बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर एवर इन पंजाबी सिनमा दिस मच आई कैन से आफ्टर वाचिंग दा परड़क्ट क्योंकि मैं देख लिया फिल्म दो तिन वार हुन तक देख चुके हैं बहुत ब्रीकी देविच बड़ा मनियूटली कम होया एक एक आसपेक्स ते चाहे हो दिए करेक्टराइजेशन से चाहे हो दिए लोकेशन से चाहे हो दिए कॉस्टियूम से एवरी असपेक्ट जेड़ा है फिल्म दा बहुत है वधिया रिच शूट हुआ अर परड़क्शन वईल्उफिलम नजर आ रही है प्रोमो देविच होई तो अच्छे वड़े फिल्म मेकर्स एवन होलीवुड दे वी एक दोस्त मेरे हागे ने जड़े अपने पंजाबी ने थो काम का रहे हो ना ने जो मिननों फीडबैक दिती आपने बंबेदे कुछ इंडस्ट्री दे लोग को जुड़े हो जुड़े हैं लगी नहीं रही किसे अच्छे वाट वुड़े वाट वुड़े दे यूएसपी दे फिल्म में यूएसपी दे एक्शन है वो दे नाड बाकी सारा जो आसपेक्ट्स ने इसी कवर कीते हैं जो कुछ चाहिए होंदा है क्योंके थूआड फिल्म जड़ी है वो हॉलीवुड फिल्म बन साक दिया क चाहिए जो सदी टीम दी शपैशालिटी है और फिल्म जड़ी एक एक्शन बैंक दे नाड फिल्म शुरू कर रहे हैं फिर फिल्म जड़ी फुल पेस्ट चल दिया तु फिल्म जड़ी टर्निंग ट्विस्टिंग बाट कुछ है गा है तो मेजर जड़ा तुसी जो पुछ सब्सक्राइब करिये या बिजनस पॉंट आफ यू अपागाल करिये की लगदा तोन वाट यॉर एक्सपेक्टेशन के किनना को फिल्म बिजनस कर लेगी मेरा ख्याल है कि इट शुड बी टॉफ फिल्म जिननावी हों तक किसे भी पंजाबी फिल्म ने एवर हों तक दी हि सब्सक्राइब करें तो इंट्रेस्टिंग गला सुनके बहुत अच्छा लग गया ते जान्दे जान्दे तुसी दूवें अपने फिल्म बारे दर्शकानू की कहना चांदे हो जे हो तो डे फिल्म सिनमे करांचे विकर नान ते क्यों वान पहला तो डे शुरुवात करते ह पंचाबी थे विकि वहान चेंज़ ताइम आ गया पंचाबी सिनमा होन अगले लेवल दे से आगया होन टाइम है कि उसी कमेडी देख लिया है तो सी 84 नर जीद्र मूय मग भी देख लिया है होन टाइम है कि अपा एक्शन ठिल्र जिडा लेकर है नेक्श ऑड़ flour सेट कीता आपको एक्षिन लगेगा तो आपको एक्षिन ना पसंद करते हैं तो आपको एक्षिन सबर्दस लगेगा और जब भी कोई फिल्म देखने जाता है तो यह सोच कि जाता है मेरे पैसे वसूल हो जाए कि जो हमारी फिल्म है उस पर एक्षिन ड्रामा जैसे सिदुज सर ने कहा इस देर बड़ जो मेंसेज हम देना चाह रहे हैं तो यह काफी लोगों की लाइफ को भी अफेक्ट करेगा कोई फिल्मेकर फिल्म बनाता है तो वह यह चाहता है कि किसी ना किसी लाइफ पर वहmpfen है सबस्क्राइब करनेद एक सबस्क्राइब का सिदुन का सब्सक्राइब कर देना चाहा है ताकि वह मैसेज जो हम देना चाह रहे है वो उनके रीच तक रहे है एक्ट הא जिया थेट सब लोगों के लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट रहेगा एंड फिल्म में आप जब देखेंगे तो काफी लियर्स मिलेंगे एंड आम शौर आपको काफी ओडियंस भी काफी इंजॉय करेगी ये फिल्म जे आपा सिनमे दी गाल करिये था सिनमा समाज दा एक एहोजया हिस समाज नों किते ना किते रिफलेक्ट भी करता है ते असी एही उम्मीद करते है योदा दा वॉरियर जो कि कत्ती अक्टूबर नों रिलीज हो रही है ओस समाज दे एक एहोजय सच्चाई नों लोगा गे लाके आवे शायद ओस चाई कई लोगाली कोडियां होन शायद उस करके पंजाब दे जिड़े कई नौजवान है वह अपनी जिन्दगी नूँ खतम कर रहे ने उम्मीद करते हैं कि आप फिल्म लोगानों पुसांद आवे तोड़ा साथा स्पेशल शो देखने ली बहुत-बहुत शुक्रिया जिवंदेरो वाजदेरो ते रखो अपना ते अपने अधा ख्याल